Hello everybody, welcome back to channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले टी टेन के अपडेटेड स्कोरिंग सिस्टम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि जो टी टेन के स्कोरिंग सिस्टम उसको अपडेट कर दिया गया है, दोबारा से बनाया गया है। और इसमें काफ़ी सारे लोगों का सवाल आ रहा है कि क्या ये अपडेट हमारे लिए अच्छा है या क्या इससे हमें फ़ायदा होगा कि नहीं होगा, या कौन से प्लेयर हमारे लिए प्रॉफिटेबल होंगे, बॉलर्स प्रॉफिटेबल होंगे कि बैट्समैन प्रॉफिटेबल होंगे, हमें लॉन्ग करना चाहिए कि शॉर्ट करना चाहिए। काफ़ी सारे सवाल मुझे मिल रहे हैं अभी फ़िलहाल, और हम इस वीडियो में उसी पे डिस्कस करेंगे कि कौन सा जो है प्लेयर हमारे लिए प्रॉफिटेबल होगा और हमें लॉन्ग करना चाहिए कि शॉर्ट करना, सारी चीज़ें आप देखेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखना, काफ़ी ज़्यादा फायदा आपको इस वीडियो से मिलने वाला है, राइट। फटाक से हम बढ़ते हैं टी टेन की तरफ। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। सब्सक्राइब जरूर करो ताकि ऐसे प्रॉफिटेबल कंटेंट आपको देखने को मिलता रहे फ्यूचर में भी फ्री ऑफ कॉस्ट, राइट। अब हम बढ़ते हैं स्कोरिंग सिस्टम के साइड में, और मैं देख सबसे पहले बता दूँ क्या क्या चेंजेस आपको देखने को मिले हैं, राइट। हम टी टेन सेलेक्ट करते हैं तो जो सबसे पहला चेंज और बड़ा चेंज है ना दोस्तों, वो है बेस स्कोर। पहले जो बेस स्कोर था ना, मतलब जो मैच शुरू होने के तुरंत जो स्कोर मिलता है सभी प्लेयर्स को, उसको कहते हैं बेस स्कोर, ठीक है। तो पहले क्या था, पचास का बेस स्कोर था, लेकिन अभी उसको रिड्यूस कर दिया गया, घटा के कर दिया गया थर्टी टू। ऐसा क्यों क्या किया, क्यों किया गया और क्या इससे फ़ायदे नुकसान है, मैं आपको एक बार से बता देता हूँ। सबसे पहला देखो, फ़ायदा पहले क्या था, जब पचास का गेम स्कोर था ना, तो कुछ ऐसे प्लेयर्स थे जिनकी परफॉर्मेंस एवरेज चालीस थी या तीस थी या इवन पचास थी, तो जैसे ही मैच शुरू होता था उनके प्राइस में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलते थे। इवन वो जैसे ही मैच शुरू होता था वो प्रॉफिट में चले जाते थे, क्योंकि उनका जो परफॉर्मेंस एवरेज था वो इवन दिए गए गेम स्कोर से कम था, जिसकी वजह से जो है उनको प्रॉफिट हो जाता था। और अगर वो दस पंद्रह रन भी बना लेते थे, एक आध विकेट भी ले लेते थे, तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट देखने को एक ही मैच में मिलता था। लेकिन उसी को मद्देनज़र रखते हुए सिक्सर ने क्या किया, जो पचास का गेम स्कोर था उसको उन्होंने रिड्यूस करके थर्टी टू कर दिया गया। अब इससे क्या होगा ना कि मिनिमम बहुत एक आधी प्लेयर ऐसे होंगे जिनका गेम स्कोर थर्टी टू से कम होगा, यानी कि अब जब भी मैच शुरू होगा हर एक प्लेयर का जो है जो प्राइस है वो ड्रॉप होगा। फिर से जैसा कि मैंने बताया था कि क्यों प्राइस ड्रॉप होता है, तो अगर आप इसके बारे में आपको नहीं पता तो वीडियो भी आप जाकर देख सकते हो कि प्राइस क्यों ड्रॉप होता है हर प्लेयर का जब मैच शुरू होता है तो, राइट। तो अब हर एक प्लेयर लॉस में चला जाएगा जैसे ही मैच शुरू होगा, जो कि पहले नहीं हो रहा था जब गेम स्कोर पचास था। तो, तो सभी लोगों ने इसका काफ़ी फ़ायदा उठाया, यानी कि अगर आप बैट्समैन भी बाई करते हो या फिर बॉलर भी बाई करते हो, कोई भी प्लेयर आप बाई करते हो, सभी को जो है फ़ायदा मिलेगा जिनका गेम स्कोर, जिनका परफॉर्मेंस एवरेज कम रहता था, राइट। तो ये अब इसका मैं बताता हूँ कि क्या फ़ायदा है। देखो फ़ायदा इसका ये है कि जो अब आपके पास एक अपॉर्चुनिटी आ गई शॉर्ट करने की। बेसिकली अगर आपने मान लीजिए किसी प्लेयर को बाई किया जिसका परफॉर्मेंस एवरेज सत्तर है, तो वो जैसे ही थर्टी टू का गेम स्कोर मिलेगा, उसकी प्राइस डाउन चली जाएगी, ड्रॉप हो जाएगी और यहाँ पे आपको अगर आपका प्लेयर ख़राब परफॉर्म करता है तो आप शॉर्ट करके अच्छा खासा प्रॉफिट जो है अर्न कर सकते हो। लेकिन वही प्रॉब्लम था जब पचास का गेम स्कोर था तो शॉर्ट करना थोड़ा मुश्किल था, क्योंकि मान के चलो जिसकी गेम स्कोर सेवेंटी है और उसको तुरंत ही पचास मिल जा रहा है तो जो प्राइस ड्रॉप है वो कम होगा और उसने पाँच दस रन भी बना दिया ना तो वो सत्तर के गेम स्कोर पे आराम से पहुंच जाएगा और वहाँ पे कोई भी फ़ायदा नहीं होगा, राइट। तो यहाँ पे बेसिकली शॉर्टिंग के ऑप्शन बढ़ गए, गेम और जो बेस स्कोर है उसको इन्होंने जब से रिड्यूस करके थर्टी टू किया है, ठीक है। अगला जो अपडेट मैं आपको बताऊँ देखने को मिलेगा वो है माइल स्टोन बोनस अपडेट। दोस्तों जो पहले क्या था ना कि जैसे आपका बैट्समैन 25 रन बनाएगा, आपका प्लेयर 25 रन बनाएगा तो उसको वन बोनस पॉइंट मिलेगा और जैसे वो 50 रन लगाएगा उसको फाइव बोनस पॉइंट मिलेंगे। लेकिन अभी इसको चेंज करके अच्छा किया गया, इंक्रीज़ किया गया, यानी कि जैसे आपका प्लेयर 25 बनाएगा उसको पाँच पॉइंट मिल जाएंगे और जैसे वो 50 रन बनाएगा उसको आठ पॉइंट्स मिल जाएंगे। तो ये इंक्रीज़ किया गया, ये काफ़ी अच्छा है। ये बेसिकली हेल्प करेगा बैट्समैन को या फिर ऑलराउंडर्स को या इवन बॉलर्स को जो रन बना रहे हैं अच्छा खासा, ठीक है। तीसरा जो चेंज किया गया वो डिसमिसल का। पहले क्या था कि अगर आपका प्लेयर बैटिंग करते वक्त आउट हो जाता है तो उसके टेन पॉइंट्स रिड्यूस कर दिए जाते थे, ठीक है। लेकिन अभी इसको बढ़ा करके ट्वेल्व पॉइंट फाइव कर दिया गया, यानी कि अब ज़्यादा पॉइंट्स कट होंगे अगर आपका प्लेयर जो है आउट हो जाता है तो करीब करीब टू पॉइंट फाइव पॉइंट ज़्यादा जो है रिड्यूस हो जाएंगे, जो कि थोड़ा सा जो है आपको प्लेयर को और पीछे खींच देगा और आपकी जो प्रॉफिट है उसको और कम कर देगा, राइट। अगला जो चेंज किया गया वो स्ट्राइक रेट के, ठीक है। तो स्ट्राइक रेट का अगर मैं आपको एक बार टेबल दिखा दूँ स्कोरिंग अपेंडिक्स, तो यहाँ पे देखोगे स्ट्राइक रेट का यहाँ पे थोड़ा सा नुकसान है बैट्समैन का, ठीक है। पहले ये थोड़ा फ़ायदा कर रहा था, अभी ये थोड़ा नुकसान करेगा। यहाँ आप देखोगे तो यहाँ पे अगर आपका प्लेयर एक बॉल भी से ज़्यादा खेला और चार बॉल से कम खेला है, ठीक है, और उसकी स्ट्राइक रेट डेढ़ सौ से लेकर दो सौ तक भी है ना भाई, तो भी जो है उसको एक भी पॉइंट नहीं मिलेंगे इस स्ट्राइक रेट के, समझ रहे हो। मतलब अगर वो बहुत तेज़ी से भी रन बना, फॉर एग्जांपल अगर आपका प्लेयर तीन बॉल में उसने छः रन भी बनाया ना, तो उसको स्ट्राइक रेट का कोई भी बोनस पॉइंट नहीं मिलेगा, ये नुकसान है। लेकिन अगर आपका प्लेयर जैसे जैसे आगे खेलता जाएगा और चार बॉल से ज़्यादा खेल लेगा और अगर इसकी स्ट्राइक रेट इन पॉइंट्स के बीच में आती है तो उनको ये कुछ इस तरीके का बोनस पॉइंट देखने को मिलेगा। हालांकि अगर ये समझो कि डेढ़ सौ से नीचे का अगर स्ट्राइक रेट है ना अगर आपके बैट्समैन का, तो वो जो पॉइंट्स हैं वो रिड्यूस कर दिया जाएंगे, दस पॉइंट, बीस पॉइंट, तीस पॉइंट ऐसे करके। तो टोटल समझो कि टी टेन में जो बैट्समैन है ना दोस्तों, उसकी स्ट्राइक रेट का ही खेल है। अगर उसकी स्ट्राइक रेट काफ़ी अच्छी है तो ही वो ज़्यादा प्रॉफिट आपको देगा, राइट। रन भले बनाए ना बनाए वो अलग की बात है, स्ट्राइक रेट मैटर करती है। अगर उसने दस बीस रन भी बनाए हैं और लगभग तीन सौ के आसपास के स्ट्राइक रेट से बनाया, ढाई सौ के आसपास के स्ट्राइक रेट से वो खेल रहा है, तो आपको आराम से तीस पच्चीस पॉइंट दे देगा, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा, आपके प्लेयर से ज़्यादा प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा, राइट। अब मैं बताता हूँ कि ये तो चार अपडेट्स मैंने आपको बताया, चार पॉइंट जो इन्होंने चेंज किए, चार अपडेट इन्होंने जो चेंजेस किए हैं वो मैंने आपको बता दिए। हमें बताता हूँ कि फ़ायदा किसमें बैट्समैन, बॉलर, ऑलराउंडर क्या हमें बाई करना चाहिए, लॉन्ग में प्रॉफिट है या शॉर्ट में प्रॉफिट है, राइट। तो ध्यान से देखो, जो सबसे पहले अगर हम बैट्समैन की बात करें ना दोस्तों, तो सबसे पहले यहाँ देखो, यहाँ पे टेस्ट प्लेयर नहीं चलने वाले। फॉर एग्जांपल ऐसे प्लेयर जो लंबी इनिंग खेल रहे हैं, मतलब जो पचास रन बना रहे हैं चालीस गेंदों में, उनसे ज़्यादा प्रॉफिट आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। प्रॉफिट देखने को मिलेगा आप उन बैट्समैन को बाई कीजिए जो हार्ड हिटर है। फॉर एग्जांपल जितने भी वेस्ट इंडीज़ के बैट्समैन हैं, जैसे फॉर एग्जांपल निकोलस पूरन है, जॉनसन चार्ल्स है, आंद्रे फ्लेचर हैं, या फिर आंद्रे रसल हैं, है ना, जो या फिर रोवमैन पॉवेल है, जो कि काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से खेलते हैं, वो बैट्समैन आपको ज़रूर से ज़रूर प्रॉफिट देंगे, राइट, अगर वो अच्छा परफॉर्म करते हैं तो। क्योंकि इतना जानो कि कोई भी वेस्ट इंडीज़ प्लेयर ना, उसकी स्ट्राइक रेट हमेशा ज़्यादा होती है और स्ट्राइक रेट ज़्यादा होने से आपको प्रॉफिट ज़्यादा मिलेगा। अभी मैं आपको बताऊं, फॉर एग्जांपल कल के मैचेस में मैंने देखा कि हेल्स ने भी उतने ही रन बनाए थे और जॉनसन चार्ल्स ने भी उसके आसपास ही रन बनाए थे, लेकिन चार्ल्स की स्ट्राइक रेट आज ज़्यादा अच्छी थी, तो जिसकी वजह से उसका गेम स्कोर 130 के आसपास पहुंच गया था, और जबकि हेल्स की जो गेम स्कोर थी ना वो केवल और केवल 80 की थी। तो ये आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा डिफरेंस है, बेसिकली 40-50% का ज़्यादा पॉइंट्स में देखें तो डिफरेंस आ रहा है, राइट। तो इसीलिए आपको बैट्समैन ऐसे लेना जिनकी स्ट्राइक रेट ज़्यादा अच्छी रहती है, राइट, और जो टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हैं या फिर कहीं भी बैटिंग करते हैं स्ट्राइक रेट मैटर करती है। अगर हम बॉलर्स की बात करें तो देखो बॉलर्स पहले भी प्रॉफिटेबल थे और अभी भी प्रॉफिटेबल है। आप कोई भी बॉलर लो जो कि बेसिकली दो ओवर पूरे बॉलिंग करता हो और इकोनॉमी अच्छी हो, मतलब सदी हुई गेंदबाजी करती हो, थोड़ी बहुत इकोनॉमी अच्छी है और एक आध विकेट भी निकाल लेगा ना तो आपको आराम से प्रॉफिट दे देगा, ठीक है। अगर हम बात करें ऑलराउंडर की तो काफ़ी सही है, जैसे ड्वेन प्रिटोरियस आप देख सकते हो, बॉलिंग भी दो ओवर करा दें, काफ़ी अच्छी बॉलिंग भी और हिट भी काफ़ी अच्छा कर लेते हैं, दो चार दस रन बना देते हैं तेज़ गति से। तो ऑलराउंडर्स तो हमेशा हमेशा जो है हर लीग में प्रॉफिटेबल है, तो आप उनको ज़रूर से बाई कर सकते हो। अब बात करें लॉन्ग वर्सेस शॉर्ट, लॉन्ग लेना करना चाहिए कि शॉर्ट करना चाहिए, तो देखो शॉर्ट भी अभी आप कर सकते हो, लेकिन काफ़ी रिस्की है दोस्तों, मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ, क्योंकि अभी भी बेस स्कोर थर्टी टू की है ना, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। पहले अगर आप देखोगे टी ट्वेंटीज़ में तो पंद्रह के आसपास का गेम स्कोर मिलता है, या ओडीआई में इलेवन का गेम स्कोर मिलता है। जिन प्लेयर का सत्तर का गेम स्कोर होता है या फिर पैंसठ का होता है या फिर इवन पचास का भी गेम स्कोर होता है तो उनकी प्राइस ज़्यादा ड्रॉप जाती है, तो वहाँ पे आप अगर शॉर्ट करते हो तो आपको प्रॉफिट देखने को मिलता है। लेकिन अभी क्या है ना कि थर्टी टू का गेम स्कोर मिल रहा है, तो अगर उसने थोड़े बहुत भी रन बना दिए ना, फॉर एग्जांपल मैंने देखा कि काफ़ी सारे लोग जो हैं, काफ़ी सारे यूज़र, उन्होंने शकीबुल हसन को शॉर्ट किया था, इवन काफ़ी सारे लोगों ने रोहन मुस्तफ़ा को जो है शॉर्ट किया था, क्योंकि उनकी गेम स्कोर सत्तर के आसपास थी और शकीब की भी तो अस्सी के आसपास ही होगी मुझे जहाँ तक लगता है। फिर भी देखो इन लोगों ने केवल और केवल दो ओवर की बॉलिंग करी।
एक से दो विकेट्स लिए और इकोनॉमी अच्छी थी, आराम से इन्होंने सौ के ऊपर का इकोनॉमी गेम स्कोर दे दिया। और जिन लोगों ने भी शॉर्ट किया था ना दोस्तों, उनको भारी नुकसान हुआ है। तो इसीलिए इस चीज़ को समझो कि शॉर्ट में अभी भी थोड़ा रिस्क है। हालांकि आप कर सकते हो, बैट्समैन को शॉर्ट कर सकते हो जो बैट्समैन स्लो खेलते हैं और जिनकी स्ट्राइक रेट उतनी अच्छी नहीं रहती है और बैटिंग नीचे करने आते हैं, तो उनको आप शॉर्ट भी कर सकते हो, ठीक है। उम्मीद करता है ये चीज़ आपको समझ में आएगा। और लॉन्ग की बात करें तो मैंने आपको बता दिया कि जितने भी हाई स्ट्राइक रेट वाले बैट्समैन उनको आप लॉन्ग कर सकते हो, बॉलर्स आप आराम से लॉन्ग कर सकते हो जो आराम से दो ओवर बॉलिंग पूरी कराए और इकोनॉमी अच्छी रहती है और एक आध विकेट्स निकाल ले, तो उनको आप लॉन्ग कर सकते हो, ठीक है। ऑलराउंडर्स तो आप लॉन्ग कर ही सकते हो, बाकी आपके ऊपर अपना डिसीजन आप बना लो कि कैसे आपको प्रॉफिट लेना है यहाँ से टी टेन से। बाकी मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इनके सारे अपडेट्स हमेशा अच्छे रहते हैं, ठीक है। हमें हर सिचुएशन का जो है हर अपॉर्चुनिटी में फ़ायदा उठाना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको समझ में आया होगा और काफ़ी इससे आपको हेल्प होगी इस टी टेन में प्रॉफिट करने में। बाकी आपका कोई भी क्वेश्चन क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हो कमेंट में, और Instagram पे भी पूछ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको फिर से मैं बता रहा हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो, आ, क्योंकि आपको एक्सक्लूसिव न्यूज़ अपडेट्स वहीं देखने को सबसे पहले मिल जाएंगे। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, देखने के लिए धन्यवाद, जय हिंद।